तो हम राजकुमार जी के साथ हैं, राजकुमार जी कुछ बताओ बेकी के बारे में क्या पहले बोलती क्या था, किस तरह से चला और अब क्या लग रहा है। अब क्या नाम है । पहले ये ममता अच्छे से नहीं बोलती है। पापा का क्या नाम है राज कुमार और ममी का जोड से बोलो अब अच्छा लग रहा है कुछ कुछ है तो अभी देखो थोड़ी ची शाय है लेकिन एक सब मिरेकल हो नहीं पहले जिस तरीके से यह नहीं बोल पाती थी और मतलब एक ऐसी स्टिटी भी है फानेंशली भी थोड़ा सा यहां थोड़ी दिक्कत है परिशानी है बट फिर भी सारे संवर्शों को देखते वे और जिस तरह का इनका रिजल्ट आया है वो काबिले कारीश है क्या मुने जी आप भी कुछ कहना कहें रहा है राज कुमार जी को हमने आपकी बेटी बहल जाएगी तो उन्होंने एक भरोसा करा विश्वास किया और हमें सकते बैठेटे और उन्होंने हमसे दवाई मंगवाई और हमने बेटी को दिया था ठंडर और किर्जी डो जिसकी वज़े से आज बेटी साप बोलने लगे और धन्यवाद हो हमारे MD सर का साथ जम्होंने अतने बढ़िया जूस और काड़े बनाए मैं बार बार नमन करूंगा संदीग सर को एशे ही आगे तक अपने लोगों को बताते रहें और जूस और काड़े बढ़िया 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 बने हुई हैं जिसकी वज़े से आज बहुत सारे लोग ठीक हो रहे हैं थेंक बहुत बढ़िया थेंक जी सो मच मने जी और मैं भी चाहूँगा संजीत सरकाद मैं भी धन्यवाद देना चाहूँगा जो एमडी हैं एडवलू के और इस तरह से जो आईरुवेट पे रिसर्ट और घहन अध्यान के साथ लोगों की मतलब ऐसी सी बिमारियां ठीक हो रही हैं जो की लाई-लाज हैं मतलब डॉक्टर उनको नहीं कर पा रहे तो दोस्तों बस अपने परिवार काशी तरह से ध्यान रखें झाल